दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। जैसा कि आपको पता है कि भोज के असाइनमेंट शुरू होना था मई महीने में, लेकिन कुछ कारणों से असाइनमेंट है वो डाउनलोड नहीं हो रहे थे। तो 25 तारीख से हमारे जो 25 जून है इससे असाइनमेंट डाउनलोड होना शुरू हो चुका है। तो हम इस वीडियो में भोज बीएससी थर्ड ईयर असाइनमेंट 2022 के केमिस्ट्री सब्जेक्ट के पेपर प्रथम का पूरा हल देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, यदि कोई डाउट है तो कमेंट में जाकर कमेंट कर दीजिएगा। साथ ही साथ अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई, तो वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। और यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन कर दीजिए जिससे कि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम खराब किए। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन देखने वाले हैं, यहाँ पर क्वेश्चनों का प्रकार देख लीजिए कितने से देखने वाले हैं, छः सात आठ नौ दस इन्हीं क्वेश्चनों का हम यहाँ पर आंसर देखने वाले हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, आणविक कक्षक एवं सहसंयोजक मॉडल की तुलना कीजिए। तो यहाँ पर इसको क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। तो ये दिया गया हमारे यहाँ क्वेश्चन का यहाँ पर आंसर। तुलना मतलब अंतर ही होता है कि किसमें कौन सी चीज़ की कमी है। तो यहाँ पर हमारा जो भी यहाँ पर दिया गया है इसको देख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये वाला है हमारा अणुकक्षक और यहाँ पर है ये सहसंयोजक बंध, ध्यान रखेंगे ये सहसंयोजक को बोलते हैं वी बी टी, इसको वी ओ टी यहाँ पर हो जाएगा और इसको बोलते हैं एम ओ टी। तो आप हिंदी में लिख लीजिएगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर इसे लिखेंगे अणुकक्षक और यहाँ पर लिखेंगे आप सहसंयोजी बंध, तो ये लिख लीजिएगा यहाँ पर। तो इसके बाद मैं पढ़ के दिखा देता हूँ यहाँ पर, क्योंकि कुछ थोड़ा कट गया है यहाँ पर। तो यहाँ पर पहला पॉइंट हमारा क्या है इसको पढ़ लीजिए। बंध बनाने वाले सहसंयोजी कोश के इलेक्ट्रॉन भाग लेते हैं, संयोजी कोश के इलेक्ट्रॉन भाग लेते हैं इसमें। इसमें संयोजी कोश तथा आंतरिक कोश के परमाणु कक्षक भाग लेते हैं। इसमें केवल संयोजी कोश के इलेक्ट्रॉन भाग लेते हैं, इसमें जो संयोजी कोश तथा आंतरिक कोश के जो परमाणु होते हैं वो सभी भाग लेते हैं इसमें। यहाँ पर अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन हमारा सेकंड है, मतलब सेकंड पॉइंट है, इसमें आणविक कक्षक का निर्माण नहीं होता है। इसमें परमाणु कक्षक आपस में मिलके आणविक कक्षक का निर्माण करते हैं। ये हमारा सेकंड पॉइंट था इसका। इसके बाद थर्ड पॉइंट देखते हैं। थर्ड पॉइंट क्या दिया गया हमारा, तो थर्ड पॉइंट यहाँ पर दिया गया है, इसको देख लीजिए। तो थर्ड पॉइंट हमारा दिया गया है, संयुक्त होने वाले परमाणुओं के कक्षक अपनी पहचान रखते हैं। यहाँ पर पहचान रखते हैं और इसमें क्या होता है आपका, आणविक कक्षक अपने कक्षक बनने वाले परमाणविक कक्षक अपनी पहचान खो देते हैं। इसमें पहचान रखते हैं और इसमें जो कक्षक होते हैं वो पहचान खो देते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, इसमें केवल अर्धपूरित परमाणु ऑर्बिटल ही भाग लेते हैं। इसमें क्या है, इस, इसमें इस प्रकार का कोई भी बंधन नहीं होता है। इसके बाद मतलब इसमें जो आधे ऑर्बिटल वाले भाग होंगे वही ले सकते हैं, लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं होता है, आप कोई भी भाग ले सकता है। इसमें अयुग्मित इसमें अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति संभव नहीं होती है। इसमें ध्यान रखेंगे तो जो अणुओं के जो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं वही पाए जाते हैं, इसमें नहीं पाए जाते हैं, इसमें पाए जाते हैं। तो ये हमारा पहले क्वेश्चन का आंसर हो चुका है, आप अच्छे से नोट डाउन इसको कर लीजिए, देख लीजिए यहाँ पर, यहाँ पर इसका आंसर। इसके बाद अगला क्वेश्चन हमारा सेकंड है, सातवां क्वेश्चन, तो विद्युत चुंबकीय विकिरण, ठीक है, तो इसे बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक मैग्नेट रे, ठीक है, यहाँ पर हो जाएंगे। तो इसका क्वेश्चन का आंसर देख लीजिए, ई एम आर बोलते हैं इसे। थोड़ी बैकग्राउंड में नॉइज आ रही होगी तो इसके लिए सॉरी फ्रेंड्स, आप उसको इग्नोर कर सकते हैं। यहाँ पर देख लीजिए इसका क्वेश्चन का आंसर पढ़ेंगे यहाँ से। विद्युत चुंबकीय क्षेत्र की तरंगें होती हैं जो अंतरिक्ष के माध्यम से फैलती हैं, ठीक है, यानी मतलब जिसके लिए कोई भी वायु की या फिर किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। विद्युत चुंबकीय विकिरण ऊर्जा ले जाते हैं। इनमें रेडियो एक्टिव, माइक्रोवेव, अवरक्त यानी दृश्यमान प्रकाश, पराबैंगनी, एक्सरे और गामा रे शामिल होती हैं। ये सभी तरंगें विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम का हिस्सा हैं। इसके बाद आपको यहाँ तक लिखे जाने के बाद आपको यहाँ पर ये डायग्राम बना लेना है। जो यहाँ पर डायग्राम दिया गया है ये वेक्टर में, वेक्टर के द्वारा दर्शाया गया है यहाँ पर, तो यहाँ पर अच्छे से इसे बना लीजिएगा आप। इसके बाद आगे लिखना है आपको, इसका कुछ भाग रह गया यहाँ पर, तो यहाँ पर लिखेंगे आप चुंबकीय तरंग, यहाँ पर लिखेंगे विद्युत चुंबकीय विकिरण में विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं जो विद्युत और चुंबकीय क्षेत्रों के समकालिक दोलन होते हैं। विद्युत चुंबकीय विकिरणों या विद्युत चुंबकीय तरंगें विद्युत चुंबकीय क्षेत्र के आवधिक परिवर्तन के कारण उत्पन्न होती हैं। तो यहाँ पर इतना हो जाएगा। इसके बाद ये थोड़ा और लिखना है, निर्वात में विद्युत चुंबकीय तरंगें प्रकाश की गति के से यात्रा करती हैं यानी चलती हैं, जिसे आमतौर पर सी से सी कहा जाता है, यानी सी से दर्शाते हैं। तो आप यहाँ नीचे तक लिख लेंगे इसको अच्छे से। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं आठ। तो आठवां हमारा क्वेश्चन क्या है, रमन प्रभाव क्या है। तो रमन प्रभाव देख लीजिए अच्छे से, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। तो ये रहा हमारा रमन प्रभाव। सन 1928 में सी वी रमन के ने पारदर्शक पदार्थों द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन का अध्ययन करने पर यह पाया कि जब एक प्रकाश, जब एक वर्णी प्रकाश या किसी निश्चित आवृत्ति वाले प्रकाश के किरण पुंज किसी पारदर्शक गैस द्रव ठोस माध्यम से गुजरती है तो आपतित प्रकाश का कुछ भाग प्रकीर्णित हो जाता है। इस प्रकीर्णन के जो मतलब प्रकाश का जो है उसी के ऊपर उन्होंने ये नियम दिया था। तो यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ तक लिख लीजिए अच्छे से। इसके बाद थोड़ा और रह गया है, थोड़ा आगे है इसका पॉइंट। ये आठवां क्वेश्चन चल रहा है हमारा। तो यहाँ पर ये दिया गया, इसको देख लीजिए। तो यहाँ पर ये पूरा लिख लीजिए।
तो यहाँ से पूरा पढ़ना स्टार्ट करेंगे आप। यहाँ पर लिखा हुआ है, अच्छे से पढ़ लीजिए, लवण प्रभाव यहाँ पर होता है। इसके बाद आपको ये डायग्राम बना लेना है। ये डायग्राम देख लीजिए अच्छे से। यहाँ पर एक कैंडल रखा हुआ है, यानी मोमबत्ती है, और यहाँ पर एक सिलेंडर टाइप का यहाँ पर कागज़ को गोल करके लगाया गया है, और यहाँ से यहाँ देखा जा रहा है, यहाँ पर ये कनिस्तर है आपका, और यहाँ पर ये सैंपल दिया गया है, गर्म होने के लिए देखा है। यहाँ पर ये प्रकीर्णन की क्रिया हो रही है या नहीं, ये यहाँ पर फिल्टर लगाया गया है। तो ये चित्र बन जाने के बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये टेनवा है, ये दसवां क्वेश्चन है हमारा, अनुचुंबकीय पदार्थ किसे, लौह चुंबकीय पदार्थ किसे कहते हैं। ठीक है, तो लौह चुंबकीय पदार्थ और अनुचुंबकीय पदार्थों की परिभाषा लिखनी है। तो अनुचुंबकीय पदार्थ देख लेते हैं, पहले ये लिखा हुआ है। तो अनुचुंबकीय पदार्थ किसे कहते हैं? वे पदार्थ जो किसी चुंबक के सिरों के निकट लाए जाने पर हल्के से यानी मामूली से आकर्षित होते हैं एवं चुंबकीय क्षेत्र में रखे जाने पर क्षेत्र की दिशा में मामूली से यानी बहुत कम चुंबकित होते हैं। इस प्रकार के पदार्थों को चुम-, अनुचुंबकीय पदार्थ कहते हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा अनुचुंबकीय पदार्थ एवं इन पदार्थों की इस गुण को ही अनुचुंबकत्व कहा जाता है। इसके उदाहरण देख लीजिए, इसके उदाहरण दिए गए हैं platinum, platinum, aluminium, sodium, oxygen, calcium आदि इन पदार्थों के उदाहरण हैं। इसके बाद लोह चुंबकीय पदार्थ देख लेते हैं। तो ये रहा हमारा लोह चुंबकीय पदार्थ। तो ये दिया गया है, वे पदार्थ जो किसी चुंबक के समीप लाने पर तेजी से आकर्षित होते हैं एवं किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखे जाने पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में प्रबलता से चुंबकित होते हैं, इन पदार्थों को लौह चुंबकीय पदार्थ कहते हैं एवं इन पदार्थों के इस गुण को लौह चुंबकत्व कहते हैं। लौह चुंबकीय पदार्थों के उदाहरण यहाँ पर नीचे दिए गए हैं। निकल, कोबाल्ट एवं आयरन लौह चुंबकीय पदार्थों के उदाहरण हैं। यहाँ पर थोड़ा बहुत दिया गया इसका। लौह चुंबकीय पदार्थों की चुंबकीय प्रवृत्ति बहुत अधिक तथा धनात्मक होती है और अपेक्षित चुंबकशीलता का मान एक से अधिक होता है, यानी एक से बड़ा होता है। तो इस, इसमें हमने देखे यहाँ से, यानी पूरे क्वेश्चनों का आंसर देख चुके हैं। यहाँ पर जो हमारा जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो में रह गए हैं वो अगले वीडियो में हम आपको प्रदान कर देंगे। यहाँ पर नौवां क्वेश्चन नहीं आया है इसमें, जो हम यहाँ पर देख लेते हैं कौन सा था वो नौवां क्वेश्चन। तो यहाँ पर देख लीजिए, ये वाला क्वेश्चन नहीं रहा इसमें। नॉरिस प्रथम एवं द्वितीय अभिक्रियाओं को समझाइए। तो इस वाले क्वेश्चन को जो अगला पार्ट होगा इसमें एक से लेकर पाँच तक के क्वेश्चनों में शामिल करके इसका वीडियो आपको बहुत जल्द प्रदान कर दिया जाएगा। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।